दोस्तों, आज के इस video में बात करेंगे ICICI bank coral credit card के बारे में। दोस्तों, ये जो क्रेडिट कार्ड है ICICI Bank का एक पॉपुलर क्रेडिट कार्ड है और आज की video में बात करेंगे इस क्रेडिट कार्ड के benefit, feature, fees and charges के बारे में और इस क्रेडिट कार्ड की eligibility क्या होगी, कैसे अप्लाई करना है। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए video आप एंड तक जरूर देखें। चैनल पे नए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको फाइनेंस से रिलेटेड जानकारी मिलती रहती है। दोस्तों, वैसे तो ये जो कोरल क्रेडिट कार्ड मिलता है ये आपको चार नेटवर्क के अंदर ये क्रेडिट कार्ड इशू किया जाता है। एक आपको वीज़ा नेटवर्क के अंदर मिलता है, दूसरा आपको मास्टर नेटवर्क के अंदर मिलता है, तीसरा आपको एमेक्स नेटवर्क के साथ में भी ये कार्ड को इश्यू किया जाता है और फोर्थ नंबर की बात करें तो आपको रुपे नेटवर्क के साथ भी ये क्रेडिट कार्ड को इश्यू किया जाता है। चारों क्रेडिट कार्ड के नेटवर्क की बात करें तो सभी पे आपको जो बेनिफिट है वो सेम ही मिलता है, बट जिस भी नेटवर्क के रिलेटेड आप कार्ड को लेते हैं तो उस नेटवर्क का आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाता है। जैसे अगर रुपे नेटवर्क में लेते हैं तो आप यूपीआई पेमेंट भी कर सकते हैं और भी रुपे की तरफ से मिलने वाले डिस्काउंट ऑफर को भी आप अवेल कर सकते हैं। कोरल क्रेडिट कार्ड के वेलकम बेनिफिट की बात करें तो इस कार्ड पे आपको किसी तरह का कोई भी वेलकम बेनिफिट्स यहाँ पे नहीं मिलता है, बट इस क्रेडिट कार्ड के जो बाकी बेनिफिट है वो काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। बात करें अगर इस क्रेडिट कार्ड के रिवॉर्ड पॉइंट्स के बारे में तो अगर आप कोरल क्रेडिट कार्ड से हर सौ रुपये की ट्रांजेक्शन करते हैं, चाहे वो ऑनलाइन करते हैं या फिर ऑफलाइन करते हैं, तो उस पर आपको सौ रुपये स्पेंड करने पर आपको टू रिवार्ड पॉइंट्स इस क्रेडिट कार्ड पे मिलता है। इसके अलावा आप यूटिलिटी या फिर इंश्योरेंस के कैटेगरी पे भी आप स्पेंड करते हैं तो भी आपको हर सौ रुपये के खर्चे पे एक रिवार्ड पॉइंट्स मिलता है। बट ये जो यूटिलिटी और इंश्योरेंस की कैटेगरी है इन पे कैप भी रहती है। आपके क्रेडिट कार्ड पे जो टोटल लिमिट होती है उसका आप टेन परसेंट तक का आप इन कैटेगरी पे यूज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप रुपे नेटवर्क के अंदर लेते हैं तो आप यूपीआई पेमेंट भी बड़ी आसानी से कर सकते हैं। बट अगर आप कोई भी फ्यूल पे ट्रांजेक्शन करते हैं, रेंट पेमेंट करते हैं या फिर वॉलेट लोड करते हैं तो ऐसे ट्रांजेक्शन पे आपको किसी तरह का कोई भी रिवार्ड पॉइंट्स इस क्रेडिट कार्ड पे नहीं मिलेगा। और इस क्रेडिट कार्ड पे जो भी आपको रिवार्ड पॉइंट्स मिलता है इनकी वैल्यू की बात करें तो वन रिवार्ड पॉइंट्स की वैल्यू आपको 25 पैसे तक की इस क्रेडिट कार्ड पे मिल जाती है। इनको आप चाहे तो अपने स्टेटमेंट के अगेंस्ट में आप कैश में क्रेडिट करवा सकते हैं या फिर आप कोई भी वाउचर या फिर प्रोडक्ट परचेस कर सकते हैं। और इस क्रेडिट कार्ड को यूज करके आप बुक माई शो या फिर आइनॉक्स से मूवी टिकट परचेस करते हैं तो आपको 25% तक का डिस्काउंट भी इस क्रेडिट कार्ड पे मिलेगा। बट डिस्काउंट लेने के लिए आपकी जो मूवी टिकट होगी वो कम से कम आपको दो मूवी टिकट बुक करना होगा और आपका जो ट्रांजेक्शन होगा वो मिनिमम फोर हंड्रेड रुपीज़ या फिर उससे ज़्यादा का आपको ट्रांजेक्शन करना होगा। और ये जो 25% तक का डिस्काउंट होता है ये पर ट्रांजेक्शन पे आप मैक्सिमम वन हंड्रेड रुपीज़ तक का डिस्काउंट इस क्रेडिट कार्ड से अर्न कर सकते हैं। बट यहाँ पे आप जब भी टिकट बुक करेंगे तो आपको डेली स्टॉक लिमिट भी मिलेगी। आपको जब भी टिकट बुक करना होगा तो जल्दी से जल्दी आपको बुक करना होगा, तभी आपको 25% तक का डिस्काउंट मिलेगा। और इस ऑफर को आप महीने में दो बार इस क्रेडिट कार्ड के थ्रू यूज कर सकते हैं। और अगर आप एमेक्स नेटवर्क के साथ इस क्रेडिट कार्ड को इश्यू किया है तो आप जब भी आप बुक माई शो या फिर आइनॉक्स से टिकट बुक करेंगे तो आपको डिस्काउंट की जगह कैशबैक का बेनिफिट इस क्रेडिट कार्ड पे मिलेगा।
और ये जो कैशबैक होगा ये 60 डेज के अंदर आपके क्रेडिट कार्ड पे क्रेडिट कर दिया जाएगा। और ICICI Coral Credit Card पे आपको वन परसेंट तक का फ्यूल सरचार्ज वेवर भी मिलता है, बट वेवर लेने के लिए आपको एचपीसीएल का फ्यूल आउटलेट से फ्यूल लेना होगा और आपका जो ट्रांजैक्शन वैल्यू होगा कम से कम 400 से लेके 4000 के बीच का आपको ट्रांजैक्शन करना होगा। बट आपको ध्यान ये रखना है, आपको एचपीसीएल फ्यूल आउटलेट से फ्यूल लेना होगा, वहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक का मशीन होगा, उसके अंदर आपका कार्ड स्वैप होगा, तभी आपको ये फ्यूल का बेनिफिट इस क्रेडिट कार्ड पे मिलेगा। और इस कार्ड पे आपको माइलस्टोन बेनिफिट भी मिलता है। अगर आप एक साल के अंदर यानी कि कार्ड की एनिवर्सरी ईयर तक इस क्रेडिट कार्ड से आप टू लाख रुपए तक का खर्चा कर लेते हैं तो आपको टू थाउजेंड माइलस्टोन में रिवार्ड पॉइंट्स आपको दिया जाएगा। अगर आप टू लाख से ज़्यादा एक लाख और ऊपर स्पेंड कर लेते हैं तो आपको वन थाउजेंड रिवॉर्ड पॉइंट्स और मिलेगा। इसी तरह एक कार्ड की एनिवर्सरी ईयर तक आप इस क्रेडिट कार्ड से टेन थाउजेंड रिवॉर्ड पॉइंट्स आप माइलस्टोन बेनिफिट में अर्न कर सकते हैं। और इस क्रेडिट कार्ड के लाउंज एक्सेस की बात करें तो इस क्रेडिट कार्ड पे आपको कॉम्प्लीमेंट्री डोमेस्टिक एयरपोर्ट का लाउंज एक्सेस भी मिलता है, साथ में आपको रेलवे का लाउंज एक्सेस भी इस क्रेडिट कार्ड पे मिलता है। पर क्वार्टर में आप एक लाउंज का बेनिफिट ले सकते हैं, आप रेलवे का लाउंज का बेनिफिट भी ले सकते हैं और डोमेस्टिक एयरपोर्ट का लाउंज एक्सेस भी आप इस क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं। बट आप जिस क्वार्टर में आप लाउंज का बेनिफिट लेते हैं उसके पहले के क्वार्टर में आपके क्रेडिट कार्ड पे कम से कम थर्टी फाइव थाउजेंड या फिर उससे ज़्यादा की स्पेंडिंग होनी चाहिए, तभी आपको कॉम्प्लीमेंट्री ये लाउंज का बेनिफिट इस क्रेडिट कार्ड पे मिलेगा। और इस क्रेडिट कार्ड पे आईसीआईसीआई बैंक के पार्टनर रेस्टोरेंट पे आपको एक्सक्लूसिव डाइनिंग बेनिफिट भी इस क्रेडिट कार्ड पे मिल जाता है। इसके अलावा इस क्रेडिट कार्ड पे आपको ईएमआई की फैसिलिटी भी मिलती है, जिसमें आप पंद्रह सौ रुपये या फिर उससे ज़्यादा का आप कोई भी ट्रांजेक्शन करते हैं तो उसको आप ईएमआई के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। साथ में इस क्रेडिट कार्ड पे आपको बैलेंस ट्रांसफर करने की फैसिलिटी भी मिलती है। आप इस क्रेडिट कार्ड का बैलेंस को किसी अदर बैंक के क्रेडिट कार्ड का बिल पेमेंट करने के लिए यूज कर सकते हैं। इसके अलावा इस क्रेडिट कार्ड पे आपको आईसीआईसीआई बैंक की तरफ से मिलने वाले डिस्काउंट ऑफर वगैरह है वो भी इस क्रेडिट कार्ड पे मिलेगा। साथ में ये जो क्रेडिट कार्ड मिलता है ये कॉन्टैक्टलेस फीचर के साथ मिलता है, तो आप किसी भी रिटेल आउटलेट पर फाइव थाउजेंड रुपये तक का ट्रांजेक्शन होगा वो बिगर पिन के बड़ी आसानी से कर सकते हैं। और इस क्रेडिट कार्ड को मैनेज करने के लिए आईसीआईसीआई बैंक का जो आई मोबाइल ऐप है उसके थ्रू आप मैनेज कर सकते हैं। चाहे तो अपना क्रेडिट कार्ड की लिमिट को कंट्रोल कर सकते हैं या फिर अपने क्रेडिट कार्ड का पिन वगैरह जनरेट करना हो या फिर पिन वगैरह चेंज करना हो, तो ये तमाम तरीके की फैसिलिटी को आप यूज कर सकते हैं आई मोबाइल ऐप के थ्रू। अब बात करें इस क्रेडिट कार्ड के charges के बारे में तो दोस्तों ये credit card life time free भी मिलता है। जिनके पास आईसीआईसीआई बैंक का प्रीमियम क्रेडिट कार्ड है या फिर आईसीआईसीआई बैंक का प्रीमियम अकाउंट है तो उनके लिए ये credit card life time free मिलता है। अदरवाइज इस क्रेडिट कार्ड को ज्वाइनिंग करने पर आपको 500 प्लस 18% का जीएसटी देना होगा, यानी कि आपको ज्वाइनिंग करते समय पाँच सौ नब्बे रुपये का आपको ज्वाइनिंग चार्ज देना होगा। वहीं बात करें इस क्रेडिट कार्ड की रिन्यूअल charges के बारे में तो रिन्यूअल charges भी सेम रहेगा, 500 प्लस 18% का जीएसटी रहेगा, बट इसको आप वेवर ऑफ भी करा सकते हैं। पिछले एक साल में अगर इस क्रेडिट कार्ड से 1.5 लाख यानी कि एक लाख पचास हज़ार रुपये का आप खर्चा कर लेते हैं तो ये जो फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपको रिन्यूअल charges लिया जाता है इसको वेवर ऑफ कर दिया जाएगा। और इस क्रेडिट कार्ड पे आपको interest free grace period total 48 days का मिलता है, यानी कि इसके अंदर 30 डेज होता है वो बिलिंग स्टेटमेंट साइकिल का होता है और साथ में जो 18 डेज आपको मिलता है उसमें आपको रीपेमेंट करना होता है, यानी कि जो 30 डेज में आपने जो भी खर्चा किया है उसका आपको 18 डेज के अंदर रीपेमेंट करना होता है। अगर आप टाइमली रीपेमेंट इस क्रेडिट कार्ड का नहीं करते हैं तो आपको लेट पेमेंट चार्ज यहाँ पे किया जाता है, जो इस क्रेडिट कार्ड पे कम से कम सौ रुपये से लेके बारह सौ रुपये तक का लेट पेमेंट charges होता है। साथ में इंटरेस्ट भी लगाया जाता है। इस क्रेडिट कार्ड के रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करें तो 3.40 परसेंट मंथली इंटरेस्ट रेट रहेगा, जो 40.80 परसेंट पर एनम के हिसाब से फाइनेंस चार्ज किया जाएगा। अगर आप इस क्रेडिट कार्ड को यूज करके एटीएम से कैश विड्रॉल करेंगे तब भी आपको ये इंटरेस्ट चालू रहेगा। और इस कार्ड को यूज करके आप फॉरेक्स करेंसी में कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं तो यहाँ पे भी आपको 3.5 परसेंट तक का फॉरेक्स मार्कअप charges देना होगा। और इस क्रेडिट कार्ड पे जो भी आपको रिवार्ड पॉइंट्स मिलता है इनको जब भी आप रिडीम करेंगे तब भी आपको 99 प्लस 18 परसेंट का जीएसटी आपको देना होगा पर रिडेम्पशन रिक्वेस्ट पे। इस क्रेडिट कार्ड के eligibility के बारे में बात करें तो इस क्रेडिट कार्ड को सैलरीड पर्सन भी ले सकता है और सेल्फ एम्प्लॉय भी इस क्रेडिट कार्ड को ले सकता है। इस क्रेडिट कार्ड को लेने के लिए ऑफिशियली इनकम की अपडेट तो नहीं है, बट आपकी एनुअली इनकम फोर लाख या फिर उससे ज़्यादा की है तो बड़ी आसानी से आप ले सकते हैं। या फिर आपका सिविल स्कोर प्रोफाइल्स वगैरह अच्छी है तो आपको विदाउट किसी इनकम के भी ये क्रेडिट कार्ड मिल जाएगा। और इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करने के लिए ICICI Bank की ऑफिशियली वेबसाइट के थ्रू आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं या फिर आप ऑफलाइन ब्रांच के थ्रू भी इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं। तो बस यही था ICICI bank coral credit card की जानकारी। इस video में बताई गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो इस video को आप जरूर से लाइक करें। चैनल पे आप फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब करें। साथ में जो नोटिफिकेशन बेल है उसको भी प्रेस करके रखें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे सबसे पहले।